तो यह हमने एक मिक्सी बाउल में एक कटोरी मैदा डालेंगे और साथ में डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक और ये डालेंगे थोड़ी सी अजवाइन। तो अजवाइन को हम हाथ से इस तरह से अच्छे से क्रश करके डाल देंगे। अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच तेल। आप इसे घी से भी बना सकते हैं। तो तेल को हमें मैदा में अच्छे से मिक्स करना है। तो ये देखिए तेल को हमने मैदा में अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके आटा को गूँथ लेंगे। तो ये हमें समोसे बनाने के लिए आटा थोड़ा टाइट गूँथना है, तो इसलिए हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके आटे को गूँथ लेंगे। तो यहाँ अब आप देख सकते हैं हमारा आटा अच्छे से गूँथ करके तैयार हो गया। तब हम इसको ढक करके रख देंगे, तब तक हम इसके लिए स्टफिंग बना करके तैयार कर लेंगे। तो ये हमने एक पैन में तेल डाल दिया। तेल गर्म होने के बाद में हम इसमें जीरा डाल देंगे, साथ में डाल देंगे हरी मिर्च। और ये हमने एक बारी कटा हुआ प्याज ऐड कर दिया है। प्याज और हरी मिर्च को थोड़ी देर तेल में अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो अब हम इसमें डालेंगे मसाले। तो एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच अमचूर पाउडर और एक चम्मच हम डालेंगे इसमें चाट मसाला। स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे। एक बार सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब हम इसमें डालेंगे मटर। तो ये हमने फ्रीजर की मटर ली है। अब हम इसमें डालेंगे उबले हुए आलू। तो ये हमने तीन उबले हुए आलू लिए थे। आलू को मैंने कद्दूकस कर लिया था। आप चाहे तो बड़े बड़े साइज़ में कट करके भी डाल सकते हैं। तो यहाँ आलू को भी मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ देखिए हमारा आलू का मसाला बन करके तैयार हो गया है। तब हम गैस को बंद कर देंगे और स्टफिंग को ठंडा होने के लिए रख देंगे। तब तक हम चेक कर लेंगे जो हमने मैदा का आटा लगा करके रखा था। तो ये देखिए आटा भी हमारा अच्छे से सेट हो गया है। तब हम इसकी एक लोई तोड़ लेंगे और इसको रोटी की साइज़ में बेल लेंगे। तो ये देखिए ये हमने इसको बड़ी साइज़ में बेल लिया है। तो ये हम एक कटोरी लेंगे, कटोरी की साइज़ से इसमें गोल साइज़ में कट कर लेंगे इस तरह से। तो हमें इसी तरह से दो पूरी बना करके तैयार करनी है। तो ये देखिए ये हमने गोल साइज़ में इसको कट कर लिया। इसी तरह से हमें दूसरी एक पूरी और बना करके तैयार कर लेंगे। तो यहाँ देखिए हमने दो पूरी बना करके तैयार कर ली हैं। इसको हम थोड़ा सा और बेल लेंगे बेलन से। तो यहाँ हमने एक कटोरी ली है, कटोरी में दो चम्मच मैदा डालेंगे और इसका एक गोल बना करके तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए ये हमारा गोल भी बन करके तैयार हो गया है। अब हम इसको साइड में रख देंगे। यहाँ हमने जो पूरी बेल करके तैयार की थी ना, इनमें हम डिज़ाइन बनाएंगे समोसे के लिए। तो हम आगे से और पीछे से इसको ऐसे ही रहने देंगे और बीच में इस तरह से थोड़ा सा गैप दे करके इस तरह से कट लगा लेंगे। तो एक पूरी में हमें इस तरह से सारी पूरी में कट लगा लेना है।
तो यहाँ देखिए हमने सारी पूरी में इस तरह से कट लगा लिया है। अब जो हमने मैदा का गोल बना करके तैयार किया था ना, वो मैदा के गोल को इस तरह से इसके चारों तरफ़ लगा लेंगे। मैदा का गोल लगाने के बाद में हम इसके ऊपर ये दूसरी पूरी को इस तरह से रख देंगे और इसको अच्छे से इसके चिपका देंगे। अब जो हमने आलू का मसाला बना करके तैयार किया था, आलू के मसाले को रख देंगे और इस तरह से इसको बंद कर लेंगे। तो यह हमें इसको अच्छे से चिपकाना है कि जब हम फ्राई करें तो ये खुले नहीं, इसलिए हमको इसको अच्छे से इस तरह से चिपकाना है। तो मैदा का जो गोल बना कर रखा था ना, उसको लगा करके इसको अच्छे से चिपका लेंगे। तो जब हम फ्राई करेंगे ना तो बिल्कुल भी नहीं खुलेगा। तो अब आप देख सकते हैं, एक समोसा हमारा बन करके तैयार हो गया है। तो इसी तरह से हम जो बाकी का बचा आटा उसका भी इसी तरह से समोसे बना करके तैयार कर लेंगे। तैयार कर लिए। अब इनमें भी हम उसी तरह से डिज़ाइन बना लेंगे। तो हम बीच में से इस तरह से कट लगा लेंगे, थोड़ा सा गैप दे करके। इस तरह से हम थोड़ा थोड़ा गैप दे करके सारी पूरी में इस तरह से कट लगा लेंगे। तो यहाँ देखिए हमने दूसरी पूरी में भी अच्छे से कट लगा लिया है। आगे से और पीछे से हमें इसको ऐसे ही रहने देना है, इसका बीच में से इसको कट लगाना है। तो इसके भी हम चारों तरफ़ से जो मैदा का गोल बनाया था ना, उसमें से हम इसके चारों तरफ़ मैदा का गोल लगा देंगे। और दूसरी पूरी को इसके ऊपर रख करके चिपका लेंगे और हम इसके ऊपर मसाला डाल देंगे। मसाला मसाला डालने के बाद में इसके ऊपर मैदा का गोल लगा करके इसको अच्छे से इस तरह से तो यहाँ हमें इसको समोसे को अच्छे से चिपकाना है कि जब हम फ्राई करें तो ये खुले ना। तो ये देखिए, ये हमारा दूसरा समोसा भी बन करके तैयार हो गया है। तो इसी तरह से हम सारे समोसे बना करके तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए इसको हमने अच्छे से चिपकाया है तो ये बिल्कुल भी तेल में नहीं खुलेगा। तो यहाँ देखिए, हमने सारे समोसे अच्छे से बना करके तैयार कर लिए हैं। तो अब हम तेल में इसको फ्राई करने चलते हैं। तो यहाँ तेल अच्छे से गर्म हो गए। अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने समोसे बना करके तैयार किए थे। तो हमें इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर इसको फ्राई करना है। तो ये देखिए, समोसा जब एक साइड से अच्छे से सिक जाए, उसके बाद हम इनको पलट देंगे। तो ये देखिए, ये हमारे समोसे अच्छे से सीख करके तैयार हो गए हैं। जो हमने समोसे पहले डाले थे, वो हमारे समोसे अच्छे से सीख चुके हैं। तो अब हम इनको बाहर निकाल लेंगे। तो ये देखिए, ये हमारे समोसे की रेसिपी बन करके तैयार हो गई है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और शेयर करना। और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। Thank you for watching.